नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 30 जुलाई, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अपने घर में इस्तेमाल होने वाले पानी की गुणवत्ता की निःशुल्क करवा सकेंगे जांच। 31 जुलाई से पहले ये काम करवाने हैं जरूरी। युवा बिहार सरकार के युवा कौशल कार्यक्रम का उठा सकते हैं लाभ। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने CMC Vellore से किया करार। बिहार में फिल्म प्रोत्साहन नीति को लेकर विजय कुमार सिन्हा ने दिया बयान। आज तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के आखिरी मैच का श्रीलंका और भारत के बीच होगा मुकाबला। अब चले बढ़ते हैं अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। LIC ने Junior Assistant के पदों पर निकाली भर्ती। LIC housing finance limited द्वारा Junior Assistant के पदों पर भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के तहत कुल 200 पद भरे जाएंगे। इच्छुक उम्मीदवार इसकी आधिकारिक वेबसाइट www.lichousing.com पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 14 अगस्त है। इस भर्ती के लिए जरूरी है कि उम्मीदवार ने मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन पास किया हो। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की आयु सीमा 21 वर्ष होनी चाहिए। इस भर्ती के तहत चयनित उम्मीदवारों को बत्तीस हजार से लेकर पैंतीस हजार रुपए तक सैलरी दिए जाएंगे। भर्ती से संबंधित सटीक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को देख सकते हैं। अपने घर में इस्तेमाल होने वाले पानी की गुणवत्ता की निःशुल्क करवा सकेंगे जांच। क्या आपको पता है कि आप जो पानी पी रहे हैं उसकी गुणवत्ता कैसी है? अगर नहीं तो आप अपने घर में पीने के या इस्तेमाल करने के पानी की जांच करवा सकते हैं, क्योंकि बिहार सरकार अब हर महीने करीब इक्कीस हजार नमूनों की जांच निःशुल्क करवाने वाली है। इसके लिए जिले और अनुमंडलों में लैब भी स्थापित किए गए हैं। लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण यानी पीएचईडी विभाग ने पानी की जांच पर होने वाले खर्च की स्वीकृति दे दी है। तो अब आप अपने जिले में चापाकल, कुआं, बोरिंग और नल आदि के पानी की जांच एकदम निःशुल्क करवा सकते हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे खड़गपुर झील के बारे में। ये झील बिहार के मुंगेर में स्थित खड़गपुर का विशाल झील है। ये झील पहाड़ियों के बीच में देखने को मिलता है। यहाँ कई सैलानियों का जमावड़ा लगा रहता है। दूर दूर से लोग यहाँ घूमने के लिए पहुंचते हैं। मुंगेर जिला मुख्यालय से ये जगह करीब सैंतीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। पिकनिक स्पॉट के लिहाज से यह स्थान बेहतर जगहों में से एक हो सकता है। अगर आप कहीं घूमने की प्लानिंग बना रहे हैं तो यहाँ आ सकते हैं। 31 जुलाई से पहले ये काम करवाने हैं जरूरी। 31 जुलाई अब बहुत ही नजदीक है। इस तारीख के खत्म होने से पहले कई ऐसे काम हैं जिन्हें निपटाना बहुत ही जरूरी है।
इसमें सबसे पहले आता है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के लाभार्थी को ई केवाईसी करवाना। अगर आप 31 जुलाई से पहले इसे नहीं करवाते हैं तो आप बारहवीं किस्त से वंचित रह जाएंगे। इसके अलावा हर महीने की पहली तारीख को एलपीजी गैस सिलेंडर के दामों में भी बदलाव होता है। ऐसे में इस बार उम्मीद है कि इसके दाम में इजाफा हो। तो आपको अगर पहले वाले दाम में ही एलपीजी गैस सिलेंडर चाहिए तो आप इसकी बुकिंग 31 जुलाई तक करवा सकते हैं। इसके अलावा टैक्स पेयर्स को भी 31 जुलाई से पहले ITR filing करवानी जरूरी है। Supreme Court ने लगातार गिरे पुलों के मामले में बिहार सरकार को जारी किया notice. बिहार सरकार से एक जनहित याचिका पर देश के सर्वोच्च न्यायालय ने जवाब मांगा है। बिहार में कई पुलों के ध्वस्त होने की संरचनाओं की जांच से जुड़ी ये याचिका है, जिस पर डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली खंडपीठ सुनवाई कर रहा, कर रही है। इसमें कहा गया है कि एक विशेषज्ञ समिति का निर्माण किया जाए जिससे कमजोर पुलों की देखरेख और उनके समाधान हो सके। बिहार में लगातार गिरने वाले पुलों के मामले में बिहार सरकार को अदालत द्वारा notice भी जारी किया गया है। आपको बता दें कि इस मामले पर सीएम नीतीश ने भी 3 जुलाई को मीटिंग बुलाई थी, जहां पुलों के रखरखाव और उनकी जांच पड़ताल से जुड़े मुद्दों पर बात की गई थी। बिहार में फिल्म प्रोत्साहन नीति को लेकर विजय कुमार सिन्हा ने दिया बयान। बिहार में लागू हुई फिल्म प्रोत्साहन नीति को लेकर उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा ने कहा है कि ये बिहार के लिए गेम चेंजर साबित होगी। उन्होंने कहा कि इस नीति को बिहार सरकार ने पूरी गंभीरता और तत्परता के साथ इसके क्रियान्वयन की दिशा में कदम बढ़ा दिया है। आगे उन्होंने बताया कि सिनेमा शिक्षा, रोजगार, सामाजिक गतिशीलता और देश प्रदेश की छवि निर्माण में निर्णायक भूमिका निभाने वाला कला माध्यम है। फिल्मकारों को अनुदान और सब्सिडी देने के मामले में ये नीति तो देश में सबसे आगे है ही, साथ ही इसमें फिल्म अध्ययन, फिल्म निर्माण, रोजगार और व्यवसाय तथा फिल्म पर्यटन को भी बढ़ावा देने के प्रयास भी शामिल किए गए हैं। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने CMC Vellore से किया करार। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने CMC Vellore के साथ करार किया है। इससे थैलेसीमिया पीड़ित बच्चों के बोन मैरो ट्रांसप्लांट आसानी से हो सकेंगे। बच्चों का bone marrow transplant CMC Vellore में किया जाएगा। पीएमसीएच में इसके लिए रजिस्ट्रेशन किए जा रहे हैं। 1 अगस्त को एचएलए कैंप का आयोजन होगा। ये पीएमसीएच के ऑडिटोरियम में पीएमसीएच के शिशु रोग विभाग और CMC Vellore की संयुक्त तत्वाधान में किए जाएंगे। इस कैंप के दौरान जो पीड़ित बच्चे होंगे उनके भाई या बहन से खून और बोन मैरो का मिलान होगा। फिर सरकार योग्य बच्चों का चयन करके CMC Vellore भेजेगी। आरक्षण रद्द मामले में Supreme Court ने पटना हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगाने से किया इनकार। पटना हाई कोर्ट द्वारा बिहार सरकार के पैंसठ प्रतिशत आरक्षण देने के मामले को रद्द कर दिया गया था, जिसे लेकर बिहार सरकार द्वारा Supreme Court पहुंची थी।
लेकिन अब Supreme Court ने भी पटना हाई कोर्ट के इस फैसले पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। हालांकि इस मामले पर Supreme Court सुनवाई करने को तैयार है। ये सुनवाई अब सितंबर में की जाएगी। आपको बता दें कि शिक्षण संस्थानों और सरकारी नौकरियों में बिहार सरकार ने एससी, एसटी, ओबीसी और ईबीसी के 50% आरक्षण को बढ़ाकर पैंसठ फीसदी कर दिया था। युवा बिहार सरकार के कुशल युवा कार्यक्रम का उठा सकते हैं लाभ। बिहार सरकार द्वारा कुशल युवा कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। ये कार्यक्रम युवाओं के आत्मविश्वास को बढ़ाता है। इस कार्यक्रम के तहत युवाओं को कंप्यूटर के स्मार्ट उपयोग, संवाद कौशल, व्यवहार कौशल प्रशिक्षण कोर्स उपलब्ध करवाए जाते हैं। दसवीं पास युवा जिनकी उम्र सीमा 15 से 28 वर्ष के बीच में है, वे इस कार्यक्रम के तहत भाग ले सकते हैं। इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आपको W W W dot skill mission Bihar dot O R G पर विजिट करना होगा। आप चाहें तो इसके टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक दो तीन छह पाँच दो पाँच पर भी संपर्क कर सकते हैं। बारिश के मौसम में अपनाएं ये टिप्स, कपड़ों से नहीं आएगी सीलन की बदबू। अक्सर बारिश के दिनों में कपड़ों से सीलन की बदबू आती है। ऐसा नमी और ठंडी हवा के कारण होता है। इस मौसम में कपड़े सूखने में भी काफी समय लगते हैं, जिस वजह से कपड़ों से इस वजह से इस तरह के स्मेल आने लगते हैं। इससे बचने के लिए आप अपने कपड़ों को धोने के तुरंत बाद धूप में सुखा सकते हैं। इससे सीलन की बदबू खत्म होने में मदद मिलती है। यदि धूप नहीं है तो आप इन कपड़ों को वेंटिलेटर या पंखे में सुखाने का प्रयास करें। हवा का संचार होगा तो कपड़े जल्दी सूखेंगे और सीलन की बदबू आने की संभावना भी कम होगी। इसके अलावा कपड़े धोते समय आप सिरके का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक प्राकृतिक डिओड्रेंट है की तरह काम करता है। इसके अलावा आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के लिए आवेदन शुरू। बिहार में सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना चलाई जा रही है। ये योजना इस योजना के माध्यम से यूपीएससी 2024 में पीटी उत्तीर्ण बिहार राज्य के महिला अभ्यर्थियों को 1 लाख रुपए प्रोत्साहन राशि के रूप में दिए जा रहे हैं। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आपको W E D E dot Bihar dot G O V dot I N पर विजिट करना होगा। आवेदन प्रक्रिया शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 22 जुलाई है। इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप शून्य छह एक दो दो पाँच शून्य छह शून्य छह आठ पर संपर्क कर सकते हैं। ITR filing में किए गए झूठे दावे पड़ सकते हैं भारी। कई लोगों द्वारा ITR filing के दौरान अपनी आमदनी कम बताई जाती है और अपने खर्चे का फर्जी दावा किया जाता है ताकि उन्हें छूट मिल सके, लेकिन ऐसा करना आप पर भारी पड़ सकता है। ITR filing को लेकर फर्जी दावा करने वालों को इनकम टैक्स विभाग ने भी सख्त हिदायत दिए हैं। इन्हें कहा गया है कि अगर कोई ITR filing के दौरान फर्जी दावा करता है और अपनी आमदनी कम करके दिखाने की कोशिश करता है तो ये दंडनीय अपराध है। ऐसा करने पर रिफंड जारी करने में देरी भी हो सकती है।
अभिनेत्री अंकिता भार्गव ने बताया Pankaj Tripathi का कैसा है स्वभाव। अभिनेत्री अंकिता भार्गव ने Pankaj Tripathi को लेकर कुछ बातें साझा की हैं। उन्होंने ये बातें तब साझा की जब उन्हें Pankaj Tripathi के साथ काम करने का मौका मिला। उन्होंने कहा कि मैं Pankaj Tripathi जैसे दिग्गज के साथ काम करने का मौका पाकर बहुत खुश हूं। मैंने हमेशा उन्हें एक कलाकार के तौर पर देखा है। उनके अभिनय में बहुत ईमानदारी है और दृढ़ विश्वास है। मुझे वो सहजता बहुत पसंद है जिसके साथ वो अभिनय करते हैं। अंकिता भार्गव ने Pankaj Tripathi को लेकर जो बयान दिया है, इस पर आपकी क्या राय है? WhatsApp के इस नए फीचर से दोबारा शेयर कर पाएंगे स्टेटस। WhatsApp अपने प्लेटफॉर्म पर यूजर्स को एक ऐसी सुविधा उपलब्ध करवाने वाला है जिसके तहत यूजर्स अपने WhatsApp पर दोबारा अपने स्टेटस को शेयर कर सकेंगे। WhatsApp के इस नए फीचर का नाम रीशेयर है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की रिपोर्ट के मुताबिक इंस्टाग्राम पर पहले से ही इस तरह के फीचर मौजूद हैं, जिसे अब WhatsApp भी अपने यूजर्स के लिए उपलब्ध करवाने की तैयारी कर रहा है। अभी इस फीचर पर टेस्टिंग चल रही है। उम्मीद है कि जल्द ही इसे भारत में यूजर्स के लिए रोल आउट कर दिया जाए। बिहार अग्निशमन विभाग में आग पर काबू पाने के लिए हो सकती है रोबोट की एंट्री। बिहार अग्निशमन विभाग आग पर काबू पाने के लिए रोबोट लाने की तैयारी कर रहा है। आग पर काबू पाने के लिए लाया जाने वाला ये रोबोट समतल जमीन, सीढ़ी और छत पर चढ़कर आग बुझाने में सक्षम है। इसका ट्रायल भी शुरू हो चुका है। ये XENA 5.0 fire fighting robot है। इस रोबोट को रिमोट के जरिए एक से दो किलोमीटर की दूरी से भी कंट्रोल किया जा सकता है। ये रोबोट आग और धुएं में फंसे पीड़ित की तस्वीर भी कैप्चर कर सकता है। ये 500 डिग्री के तापमान को भी झेल सकता है। इस रोबोट को ढाई से तीन घंटे चार्ज करने पर ये चार से छह घंटे तक चलता है। इसकी कीमत करीब दो करोड़ रुपए के करीब में है। जल्द ही ये बिहार अग्निशमन विभाग का हिस्सा भी बन जाएगा। आईटीआई में काउंसलिंग को लेकर बीसीईसीबी ने जारी किया कार्यक्रम। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा 2024 की काउंसलिंग में संबंधित कार्यक्रम बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद यानी बीसीईसीबी द्वारा जारी कर दिए गए हैं। वैसे अभ्यर्थी जो सरकारी आईटीआई में नामांकन लेना चाहते हैं वे 4 अगस्त तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सह विकल्प चयन प्रक्रिया के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। 9 अगस्त को इसके आधार पर पहले राउंड का प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट जारी कर दिया जाएगा। 9 से 17 अगस्त के बीच में अभ्यर्थी अपना अलॉटमेंट लेटर प्राप्त कर सकेंगे। आपको बता दें कि 111 सरकारी आईटीआई में बत्तीस हजार सात सौ बहत्तर सीटों पर नामांकन लिया जाएगा। बिहार के इन जिलों में बारिश की है संभावना। बिहार में कम वर्षा के कारण प्रदेश में कई जगहों पर सुखाड़ की स्थिति बनी हुई है। लोग इस उमस और भीषण गर्मी से परेशान हैं। मौसम विभाग द्वारा कई जगहों पर बारिश की संभावना भी जताई गई है। हालांकि इसका कोई असर पड़ता दिखाई नहीं दे रहा है।
लेकिन आज भी प्रदेश में कुछ जगहों पर बारिश की संभावना है। बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद और अरवल में भी कुछ जगहों पर अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है। यहाँ का तापमान बत्तीस से चौंतीस डिग्री के बीच रह सकता है। वहीं आज प्रदेश में अधिकतर जगहों पर अधिकतम तापमान छत्तीस से अड़तीस डिग्री रहने की बात कही गई है। वहीं न्यूनतम तापमान अट्ठाईस से तीस डिग्री रहने की संभावना है। जमुई में डीएम ने घूस लेने वाले डेटा ऑपरेटर को रंगे हाथों पकड़ा। जमुई के बरहट प्रखंड कार्यालय से लगातार भ्रष्टाचार के मामले सामने आ रहे थे, जिसके बाद डीएम राकेश अचानक बरहट प्रखंड जांच के लिए पहुंच गए। यहां आते ही उन्होंने मौजूद आवेदनकर्ताओं से पूछताछ करना शुरू कर दिया। इसके बाद डीएम बिस्वान कार्यालय पहुंच गए। यहां जन्म प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र और प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत काम किया जा रहा था। इस दौरान एक शख्स ने शिकायत कर दी कि जन्म प्रमाण पत्र और आधार कार्ड में सुधार के लिए डेढ़ हजार रुपए लिए जा रहे हैं। यहाँ मौजूद एक दूसरे शख्स ने शिकायत की कि डेटा ऑपरेटर संतोष यादव काम के बदले सात सौ रुपये मांग रहा है। इस शिकायत पर डीएम ने संतोष यादव के पॉकेट की जांच करवाई तो उसके पास से पांच हजार रुपये बरामद हुए। ये पैसे घूस के थे। इसके बाद डीएम ने बरहट बीडीओ को इस मामले में जांच कर इस पर एफआईआर दर्ज करवाकर जेल भेजने के आदेश दिए हैं। दो फर्जी पुलिस अधिकारियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। वैशाली जिले में दो फर्जी पुलिस अधिकारियों पर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। इस कार्रवाई के तहत दोनों ही फर्जी अधिकारियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। खुद को पुलिस बताने वाले दोनों ही आरोपी वर्दी पहनकर किसी गलत कार्य को अंजाम देने में पहुंचे थे। जैसे ही पुलिस को इसकी सूचना मिली, पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया। इस दौरान दोनों की गाड़ी को भी पुलिस ने जब्त किया है। इस गाड़ी पर पुलिस का स्टिकर लगा था। इनके बारे में सूचना मिलते ही जब पुलिस इन तक पहुंची तो दोनों ही अपनी गाड़ी छोड़कर भागने लगे थे। हालांकि दोनों को ही पुलिस पकड़ने में सफल रही। इनकी पहचान मोनू कुमार और धर्मेंद्र कुमार के रूप में हुई है। राजद कार्यालय के सम्मान समारोह में सुनील सिंह ने सीएम नीतीश पर बोला हमला। जब से राजद एमएलसी रहे सुनील सिंह की विधान परिषद से सदस्यता खत्म हुई है, तब से राजद नीतीश कुमार पर हमलावर है। अपनी सदस्यता खत्म होने के बाद सुनील सिंह ने भी लगातार नीतीश कुमार पर हमला किया है। सुनील सिंह ने कहा है कि वो समझते हैं कि सदन में बोलने से मुझे रोक सकते हैं, इसलिए मेरी सदस्यता खत्म कर दी है, लेकिन इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो मुझे सड़क में बोलने से नहीं रोक सकेंगे, मैं सड़क से बोलूंगा। आपको बता दें कि बीते दिन राजद कार्यालय में सुनील सिंह के लिए सम्मान समारोह आयोजित हुआ था। इस दौरान उन्होंने कहा कि ऐसे सम्मान के लिए वो एक दो नहीं एक दर्जन एमएलसी की कुर्सी कुर्बान करने के लिए तैयार है। चांदी का मुकुट पहन दिलीप जायसवाल ने किया बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष का पदभार ग्रहण। बीते दिन बिहार भाजपा के नवनिर्वाचित प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल पटना आए। इस दौरान उनका भाजपा की तरफ से भव्य स्वागत किया गया। दिलीप जायसवाल इस दौरान रथ पर सवार होकर पटना एयरपोर्ट से भाजपा प्रदेश कार्यालय पहुंचे। यहां उन्हें सम्राट चौधरी ने पदभार ग्रहण करवाया। इस अवसर पर दिलीप जायसवाल को चांदी का मुकुट पहनाकर उन्हें सम्मानित किया गया। दिलीप जायसवाल के स्वागत के लिए कोई महिला, कई महिला कार्यकर्ता भी पहुंची थी। दिलीप जायसवाल के स्वागत समारोह में बुलडोजर से फूल बरसाए जा रहे थे।
दिलीप जायसवाल के साथ रथ पर सम्राट चौधरी समेत और भी कई नेता दिखाई दिए। प्रशांत किशोर अपनी पार्टी में नहीं लेंगे कोई पद। प्रशांत किशोर की पार्टी का गठन 2 अक्टूबर को आधिकारिक रूप से किया जाएगा। इसे लेकर प्रशांत किशोर ने कुछ पदाधिकारियों के साथ सम्मेलन किया था, जिसकी तस्वीर उन्होंने सोशल मीडिया पर साझा की। इस दौरान उन्होंने अपने दो साल की यात्रा का जिक्र भी किया। उन्होंने लिखा कि ये सब एक ऑनलाइन सर्वेक्षण में बिहार के लोगों की प्रार्थना से शुरू हुआ है। बिहार के हजारों गांवों और छोटे शहरों में दो साल से अधिक समय तक पदयात्रा करने के बाद हमने औपचारिक रूप से पार्टी गठन की प्रक्रिया शुरू की है, ताकि एक बेहतर विकल्प दिया जा सके जो दशकों के दुख को खत्म करेगा और बिहार के बच्चों के लिए बेहतर भविष्य सुनिश्चित करेगा। आगे प्रशांत किशोर ने कहा कि जैसा कि मैंने वादा किया था, मैं पार्टी में कोई पद नहीं मांगूंगा और अगले कई महीनों तक जमीनी स्तर पर अपनी पहुंच जारी रखूंगा। आज तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के आखिरी मैच का श्रीलंका और भारत के बीच होगा मुकाबला। तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के दूसरे मैच को भी भारतीय टीम क्रिकेट टीम ने अपने नाम कर लिया है। अब आज भारतीय टीम और श्रीलंकाई टीम के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का आखिरी मुकाबला कैंडी के पल्लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में होने वाला है। भारतीय समय के मुताबिक शाम के सात बजे ये मुकाबला खेला जाएगा। आपको बता दें कि श्रीलंकाई टीम पर भारत क्रिकेट टीम का हमेशा दबदबा देखने को मिला है, जिसे युवा टीम ने भी पूरी तरह से बरकरार रखा है। आज होने वाले मैच में किस भारतीय खिलाड़ी का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहने वाला है, हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष अठारह सौ छियासी में देश की पहली महिला विधायक और समाज सुधारक एस मुथुलक्ष्मी रेड्डी का जन्म हुआ था। आज के दिन वर्ष दो हज़ार चार में भारत और पाकिस्तान के बीच तुलबुल परियोजना पर बातचीत बिना किसी सहमति के समाप्त हो गई थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ पैंतालीस में नवीन चावला का जन्म हुआ था। ये भारत के सोलहवें मुख्य चुनाव आयुक्त रह चुके हैं। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ तेईस में गोविंद चंद्र पांडे का जन्म हुआ था। ये बीसवीं सदी के जाने माने चिंतक, इतिहासवेत्ता, संस्कृतिज्ञ और सौंदर्य शास्त्री थे। आज के दिन वर्ष अठारह सौ बिरासी में सत्येंद्र बोस का जन्म हुआ था। ये एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी और स्वतंत्रता सेनानी थे। बिहार के समस्तीपुर में टला बड़ा रेल हादसा। बिहार के समस्तीपुर में एक बड़ा रेल हादसा होते होते टला है। दरअसल पूसा और कर्पूरी ग्राम स्टेशन के बीच दरभंगा से दिल्ली जा रही बिहार संपर्क क्रांति एक्स, एक्सप्रेस दो भागों में बंट गई। ट्रेन के कई डिब्बे पीछे छूट गए और इंजन दो बोगी को लेकर आगे बढ़ गई। ये रेल हादसा कर्पूरी ग्राम और पूसा स्टेशन के बीच रेपुरा गुमटी के नजदीक हुआ है। गाड़ी में मौजूद यात्रियों ने हादसे को लेकर बताया कि जब बोगी इंजन से अलग हुई तो यात्रियों को काफी तेज झटका लगा था, जिससे सभी घबरा गए थे। हालांकि इस दौरान किसी तरह के जान माल की क्षति की खबर सामने नहीं आई है। दो बोगियों के साथ आगे बढ़ रही इंजन के चालक ने भी करीब 100 मीटर पर जाकर इंजन को रोका। इस दौरान किसी तरह बोगियों को जोड़ा गया, फिर स्टेशन को पूसा स्टेशन लाया गया।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने मॉडल कौशल ऋण योजना को लॉन्च किया है? ऑप्शन है चिराग पासवान, ऑप्शन बी है ओम बिरला, ऑप्शन सी है जयंत चौधरी, ऑप्शन डी है द्रौपदी मुर्मू। इसका सही उत्तर है जयंत चौधरी। हाल ही में डीआरडीओ ने चरण दो बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण कहाँ किया है? ऑप्शन ए है Kerala, option B Orissa, option C है कर्नाटक, ऑप्शन डी है हिमाचल प्रदेश। इसका सही उत्तर है ओडिशा। हाल ही में किस राज्य के मोइदम को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? ऑप्शन ए हरियाणा, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है सिक्किम, ऑप्शन डी है नागालैंड। इसका सही उत्तर है असम। बिहार में पहली गैर कांग्रेस सरकार का गठन कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ अठासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौहत्तर, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ छिहत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ सड़सठ। इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ सड़सठ। गांधी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन में भाग लिया था? Option A Kheda, option B है चंपारण, ऑप्शन सी है बारदौली, ऑप्शन डी है बड़ौदा। इसका सही उत्तर है चंपारण। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लेकर दिया था, जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब जिनके नाम है मोतीलाल कुमार, विकास दास, बबीता देवी, रोहित कुमार, संजीव कुमार, रंजित कुमार, आनंद यादव, अनवर करीम खान, शांतनु कुमार, बाबूलाल मरांडी, प्रेरणा भारती, सूरज कुमार, दिलीप कुमार दास, अंकित कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, जाति के आधार पर मिलने वाले आरक्षण को लेकर आपकी क्या राय है? हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।